वेद पुरुषाय नमः। आज हम निघण्टु एवं श्री यास्काचार्य-प्रणीत निरुक्त इस विषय को लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं। भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति में चार वेदों का स्थान शीर्षस्थ है। इन ऋग्वेदादि वेदों में निहित ज्ञान को प्राप्त करने की अभिलाषा सभी को होती है और हमारी भारतीय परंपरा में महाभाष्यकार पतंजलि ने हमें यह सूचना दी है, ब्राह्मणेन निष्कारणो षडंगो वेदो अध्येयो ज्ञेयश्च। जो ब्राह्मण है उसको निष्कारण, बिना कोई प्रयोजन, छह वेदांगों के साथ चारों वेदों का अध्ययन करना चाहिए और उसका ज्ञान भी करना चाहिए। आप आइए और छह वेदांगों का अध्ययन करने के बाद आप चार वेदों का अध्ययन कीजिए, उसका आप अर्थ जानिए। वो नित्य कर्मवत हमें मानना चाहिए। नित्य कर्म क्या होते हैं? तो कृते न पुण्य प्राप्ति। यदि हम छह वेदांग के साथ चार वेदों का अध्ययन करते हैं तो उसमें पुण्य प्राप्ति हो या न हो, लेकिन अकृते प्रत्यवायः, यदि उसका हम अध्ययन नहीं करेंगे तो जरूर हमें कोई प्रत्यवाय, कोई दोष लग सकता है। इसीलिए इस वेदाध्ययन को आवश्यक कर्म के रूप में हमें हमारे जीवन में सबसे आरंभ में इसको संपन्न करना चाहिए। और यहाँ जो वेदाध्ययन की बात है वो केवल कंठस्थ करने की बात नहीं है। कंठस्थ तो करते ही आए हैं हम, सस्वर वेदों का गान आज भी वेद पाठी ब्राह्मण करते हैं, लेकिन पतंजलि ने वेदो अध्येयो ज्ञेयश्च उसको जानने की बात कही है। यदि हम मंत्र के अर्थ को नहीं जानेंगे तो उसका क्या फल होगा? तो कहते हैं कि यास्काचार्य ने ही कहा है, स्थाणुरयं भारहारः किलाभूत अधित्ययो वेदं न विजानाति यो अर्थम यो अर्थज्ञ इत्सकलं भद्रमश्नुते नाकमेति ज्ञात विधूत पाप्मा। अर्थात जो बिना अर्थ ज्ञान किए वेदों का अध्ययन करता है वह एक स्थाणु के समान है, खंभे के समान है, जो केवल भार का वहन करने वाला है।
लेकिन जो अर्थज्ञ है, वेद के मंत्रों का अर्थ जानने वाला है, वो सकल भद्र को, सकल कल्याण को प्राप्त कर सकता है और स्वर्ग में नाकम यानी स्वर्गम एति गच्छति। कैसा होकर? ज्ञान ज्ञान विधूत पापमा, ज्ञान से अपने सभी पापों को धोकर उसको नष्ट करके स्वर्ग में जा सकता है। और दूसरी बात ये भी बोल दी, यद गृहीतम अविज्ञातम निगदेनैव शब्द्यते, अनग्नौ इव शुष्कैदौ न तज्ज्वलति कर्हिचित। यानी मुखपाठ तो कर लिया वेद मंत्र, कंठस्थ कर लिए, लेकिन अविज्ञातम, केवल शुक पोपट की तरह हम उन मंत्रों का पाठ करते रहेंगे तो वो कैसा होगा? अनग्नौ इव शुष्कैधौ, बिना अग्नि का स्पर्श हुए जैसे लकड़ी पड़ी रहती है, उसमें से आग पैदा नहीं होती है, प्रकाश नहीं मिलता है, वैसा ही कुछ होगा। इसीलिए यदि हम वेद मंत्रों का अर्थ जान लेंगे तो हमारा ज्ञानोदय होगा, हमारा पुण्योदय होगा और हमें जीवन जीने की सच्ची राह मिल मिल जाएगी। तो इस तरह से पतंजलि ने हमको ये बात बहुत सुचारू रूप से कह दी है कि निष्कारणो वेदो अध्येयो ज्ञेयश्च। अब ये जो ज्ञेय की बात है, जानने की बात, वो कैसे हम जान सकते हैं? वो कौन से छह वेदांग कौन है? तो हमारी परंपरा में बताया है, शिक्षा कल्पो व्याकरणम निरुक्तम छंदसाम चितिः ज्योतिषाम अयनम चैव षडंगो वेद उच्यते। छह वेदांगों की गिनती की गई है इस कारिका में। सबसे पहला वेदांग है शिक्षा वेदांग, दूसरा है कल्प, तीसरा है व्याकरण, चौथा निरुक्त, पांचवा छंदशास्त्र और छठा है ज्योतिष शास्त्र। तो इन छह वेदांगों का अध्ययन करने के बाद वेद को हमें ठीक तरह से समझना चाहिए। ये छह वेदांग हैं, उनमें से शिक्षा वेदांग का संबंध वेदों के सम्यक उच्चारण के साथ जुड़ा हुआ है। लेकिन जो व्याकरण एवं निरुक्त की बात यहाँ कही है, वो वेदार्थ घटन के साथ, वैदिक इंटरप्रिटेशन के साथ जुड़े हुए ये दो वेदांग है। इसीलिए आज हम निरुक्त वेदांग के संदर्भ में आपसे बात करना चाहते हैं। तो जो व्याकरण वेदांग है, वो पाणिनि की अष्टाध्यायी है। पाणिनि ने जो व्याकरण लिखा है, वो अष्टाध्यायी व्याकरण एक अद्वितीय है और अपूर्व है, क्योंकि एक Sanskrit व्याकरण यही एक ऐसा है जिसमें वैदिक भाषा का व्याकरण भी लिखा हुआ है और लौकिक Sanskrit भाषा का व्याकरण भी लिखा है। अन्य अन्य व्याकरण है, ज़रूर है। Sanskrit भाषा के व्याकरण बहुत सारे हैं, चांद्र व्याकरण है, हेमचंद्राचार्य का व्याकरण है, लेकिन इनमें कहीं पर वेद मंत्रों को समझने के लिए वैदिक भाषा का एक्सप्लेनेशन देने वाले कोई सूत्र प्राप्त नहीं होते हैं। इसीलिए पाणिनि की अष्टाध्यायी को ही वेदांग का स्टेटस दिया गया है। उसी तरह से यास्क ने जो निरुक्त लिखा है, उसकी भी गिनती वेदांग में होती है और उसका संबंध भी वैदिक मंत्रों के अर्थघटन के साथ जुड़ा हुआ है। तो यास्क का निरुक्त ही वेदांग माना जाता है, क्योंकि यद्यपि भूतकाल में अनेक निरुक्त लिखे गए होंगे, लेकिन आज उनमें से एक भी हमारे पास पहुँचा नहीं है। जो भी उपलब्ध है वो केवल यास्क प्रणीत प्रणीत एक ही निरुक्त है। इसीलिए इन छह वेदांगों में यास्क का निरुक्त ही वेदांग में हम उसकी गिनती करते हैं और सारी दुनिया ऐसा मानकर ही चलती है। अब हमारी परंपरा ने एक वेद पुरुष की कल्पना की है, एक रूपकात्मक मेटाफोरिक एक्सप्लेनेशन है, जिसमें व्याकरण और निरुक्त का महिमा समझाने की कोशिश की गई है। जैसे कि छंदः पादौ तु वेदस्य हस्तौ कल्पोऽथ पठ्यते, ज्योतिषाम अयनं चक्षुर् निरुक्तं श्रोत्रमुच्यते, शिक्षा घ्राणं तु वेदस्य मुखं व्याकरणं स्मृतम्, तस्मात् साङ्गम् अधीत्यैव ब्रह्मलोके महीयते। जो वेदानुरागी अभ्यासु व्यक्ति है उसको सांग अंगों के सहित, षडंगों के सहित वेद का अध्ययन करना चाहिए, तभी वो ब्रह्मलोक में पूजनीय स्थान प्राप्त करेगा। अब वो वेद पुरुष क्या है? तो वेद पुरुष के लिए कहा जाता है कि छंद पादौ, वेद पुरुष के दो जो पांव है वो छंद शास्त्र है, छंदस नाम का वेदांग है। और जो कल्प नाम का वेदांग है वो वेद पुरुष के दो हाथ है, हस्तौ कल्पौ अथ पठ्यते। ज्योतिषामयनम जो ज्योतिष शास्त्र है, ज्योतिर्विज्ञान है, वो वेद पुरुष के नेत्र है। और निरुक्तम श्रोत्रम उच्यते, निरुक्त को दो कान कहे, कर्ण कहे। कानों से हम क्या करते हैं? वेद मंत्रों का अर्थ सुनते हैं। तो यदि हम वेद मंत्रों का अर्थ सुनना चाहते हैं, अर्थ ज्ञान करना चाहते हैं, तो हमारे पास निरुक्त रूपी दो कर्ण होना आवश्यक है। उसी तरह से आगे कहते हैं शिक्षा घ्राणंतु वेदस्य, वेद की जो नासिका है, घ्राणेन्द्रिय है, वो है शिक्षा।
मुखम व्याकरणम स्मृतम, और व्याकरण शास्त्र को मुख कहा गया है। तो इस तरह से मनुष्य के शरीर में जैसे मुख एवं कान दोनों होना चाहिए, वेद का सम्यक उच्चारण होना चाहिए और वेदार्थ का सम्यक श्रवण होना चाहिए। इस तरह से भी इन दोनों वेदांगों का महिमा हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है। अब निरुक्त का जो हम परिचय आपको देने जा रहे हैं, उस परिचय में निरुक्त को समझने के लिए हमको एक निघण्टु नाम का ग्रंथ है, उसका भी परिचय करना होगा, क्योंकि निरुक्त का जो परिचय है वह निघण्टु सापेक्ष है। बिना निघण्टु को समझे हम निरुक्त को नहीं समझ पाएंगे। इसीलिए सबसे पहले आज हम निघण्टु का जो ग्रंथ परिचय है वो आपके सामने पहले रखते हैं। निघण्टु एक वैदिक शब्दों का कोश है। It's a dictionary as well as it's a thesaurus. आप जैसे जैसे आगे सुनेंगे तो समझ में आएगा कि वेद में, चारों वेदों में जो कठिन है, जिसके अर्थ दुरूह है, दुर्लभ है या अभी तिरोहित हो गए हैं वर्तमान काल में, ऐसे शब्दों का एक कंपाइलेशन किया गया है, एक संग्रह किया गया है। तो ये डिक्शनरी का स्वरूप भी है, साथ साथ में उसमें कहीं कहीं पर क्लासिफिकेशन करके ये भी बताया है कि this are the synonyms, ये पर्यायवाची शब्द है। एक पृथ्वी के लिए इतने नाम है, सुवर्ण के लिए इतने इतने नाम है। तो it's a one type of thesaurus also. और दुनिया का कालानुक्रम से यदि सोचा जाए तो समग्र भूमंडल में यह निघण्टु नाम का शब्दकोश, वैदिक शब्दों का कोश सबसे पहला कोश है, सबसे पहला समानार्थक शब्दों का कोश है। It's a first dictionary and it's a first thesaurus. ये सारे विश्व के विद्वानों ने माना है, केवल मैं नहीं कह रहा। दूसरी बात, अब ये जो शब्दकोश है, उस शब्दकोश को उठाकर उनमें आए हुए शब्दों को बारी बारी पर लेकर यास्क नाम के आचार्य ने ईसा पूर्व आठवीं शताब्दी में जब उपनिषदों की रचना पूर्ण हो गई, बाद में बारी बारी पर एक एक करके वेदांग की रचना शुरू हुई, तो यास्क ने ईसा पूर्व आठवीं शताब्दी में निरुक्त की रचना की और उन्होंने इन निघण्टु में आए हुए शब्दों को लेकर उस पर अपनी एक कमेंट्री लिखी, एक भाष्य लिखा, उसका नाम है निरुक्त। तो निघण्टु शब्द का शाब्दिक अर्थ यदि देखा जाए तो उसमें नि उपसर्ग और घट धातु है।
यानी वर्ड्स आर पुट टुगेदर और कंपाइल्ड। एक ऐसा संग्रह है कि जहाँ सभी शब्दों को, वैदिक शब्दों को वर्गीकृत करके एकत्र साथ में रखे गए हैं। और जो निरुक्त शब्द है, वो निरुक्त शब्द की व्याख्या हम आगे करेंगे, लेकिन अभी पहले निघण्टु को ही पूरा समझ लेते हैं। तो निघण्टु में कुल मिला के पाँच अध्याय आए हुए हैं। इन पाँच अध्यायों में से सबसे पहले जो तीन अध्याय हैं उसको नैघंटुक कांड ऐसा नाम दिया गया है। इस नैघंटुक कांड में यानी पहले तीन अध्यायों में एकार्थक अनेक शब्द का संग्रह किया गया। एक ही अर्थ है, common meaning, there is one common meaning, लेकिन उस एक कॉमन मीनिंग को कहने वाले अनेक शब्द हैं, यानी पर्यायवाची सिनोनिम्स जिसको हम कहते हैं। सिनोनिम्स का संग्रह यहाँ पर नैघंटुक कांड में पहले तीन अध्याय में किया गया है। उसके बाद चौथा अध्याय पड़ता है, उसको नैगम कांड कहा गया है। उसका एक दूसरा नाम यास्क ने यह भी दिया है कि ये ऐकपदिक कांड है, एक एक पृथक पृथक पद आए हैं। तो ये ऐकपदिक जो कांड है उसमें कुछ कठिन या अतिपरोक्ष वृत्ति वाले, जिसका अर्थ बहुत दुरूह है, दुर्लभ है, तिरोहित हुए हैं, ऐसे कुछ शब्दों का संग्रह वहाँ पर किया गया है। और पंचम अध्याय जो है उसको दैवत कांड ऐसा नाम दिया गया है। देवताओं के नाम, देवताओं के साथ जुड़ी हुई सामग्री, यज्ञ यागादि के साथ जुड़ी हुई सामग्री के नाम, उन सब नामों का संग्रह आपको दैवत कांड में मिलता है। इस निघण्टु कांड में शब्द संख्या को यदि देखी जाए तो जो तीन अध्याय वाला पहला नैघंटुक कांड है उसमें कुल मिला के एक हजार तीन सौ इकतालीस शब्द हैं, वन थ्री फोर वन। दूसरा जो चौथे अध्याय से बना हुआ नैगम कांड है उसमें कुल मिलाकर 280 के करीब करीब 279 शब्दों का संग्रह है। और जो पंचम अध्याय है दैवत कांड, उसमें एक सौ इक्यावन शब्द आए हुए, यानी टोटल हो गए 1771, 1771। इतने सारे शब्दों का यह वैदिक शब्द कोश है, वैदिक शब्दों का संग्रह स्थान है जिसको निघण्टु बोला गया है। और उसमें अभी जो मैंने जो बताया आपको, नैघंटुक कांड जो है, जिसमें एकार्थक अनेक शब्द एकत्र किए गए हैं, पर्यायवाची शब्दों का जो संग्रह है, उसका एक निदर्श, एक सैंपल आपको देना चाहिए। जैसे कि वहाँ पर गौहु, गुमा, जमा, क्ष्मा,क्षा, क्षमा, क्षोणी, क्षीति, अवनि, उर्वी, पृथ्वी, मही, रिपः, अदिति, ईड़ा, निर्ऋति, भूः, भूमिः, पूषा, गातुः, गोत्रा इति एकविंशति पृथ्वी नामधेयानि। पृथ्वी के वाचक इतने सारे 21 शब्द हैं जो वेदों में प्रयुक्त हुए हैं, उनका यहाँ संग्रह किया गया है। गौहु, गुमा, जमा, क्ष्मा, क्षमा। तो इन सारे शब्दों का यदि हमें ज्ञान नहीं होगा तो हम वेद मंत्रों को ठीक तरह से नहीं समझ पाएँगे कि एक पदार्थ एक है, पृथ्वी है, लेकिन पृथ्वी के लिए वेदों में प्रयुक्त हुए इतने एक विंशति नामधेयानि, 21 नाम उसमें प्रयुक्त हुए हैं। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि सुवर्ण है। सुवर्ण के लिए वेदों में कितने शब्दों का प्रयोग हुआ है? तो हेम, चंद्रम, रुक्मम, अयः, हिरण्यम, पेशः, कृशनम, लोहम, कनकम, कांचनम, भर्म, अमृतम, मरुत, दत्रम, जातरूपम इति पंचदश हिरण्यनामानि। ये पंद्रह नाम है सुवर्ण के वाचक। तो इस तरह से यहाँ जो नैघंटुक कांड है वहाँ पर समानार्थक शब्दों का संग्रह है और संग्रह पूर्ण होते ही वहाँ वो किस अर्थ में प्रयुक्त हुए हैं उस अर्थ का निर्देश भी किया गया है। अब जो दूसरा नैगम कांड है, जिसका एक दूसरा नाम है ऐकपदिक कांड, पृथक पृथक एक एक पद जहाँ पर रखे गए हैं, जहा, निधा, शीताम, मेहना, दमूनाः, मुषः, इशिरेण, पुरूतन, जठरे, तीतौ, क्षिप्रे, मध्या, मंदू, इर्मान्तासः, कायमानः, लोधम, शिरम, विदद्रे, द्रुपदे इत्यादि इत्यादि। तो इस तरह से ये सेपरेट एक ऐसा शब्द है, जहा, निधा इत्यादि, कि जिसकी प्रकृति प्रत्यय की जानकारी नहीं है, ये शब्द कैसे बने हैं, कितने कितने अर्थ दे रहे हैं, ये अनेकार्थक एक शब्द है, अनेक अर्थ उसमें संग्रहित है। यह जो नैगम कांड है दूसरा, या ऐकपदिक कांड है, वो शब्द एक है लेकिन उनमें से अनेक अर्थ छटाएँ निकलती हैं, मल्टीपल मीनिंग निकलते हैं। इसीलिए एक चैलेंजिंग टास्क है कि किस मंत्र में इस शब्द का पर्टिकुलर क्या अर्थ लिया जाना चाहिए। तो इस तरह से निघंटुकार ने ऐसे शब्द का भी एक अलग संग्रह किया जिसको चौथे अध्याय में रखा गया है और चौथे अध्याय का नाम दिया है नैगम कांड या ऐकपदिक कांड। तीसरा जो कांड है वो दैवत कांड है, जैसे कि अग्नि ही, जातवेदाः, वैश्वानरः इति त्रीणि पदानि। अग्नि के वाचक तीन शब्द हैं जो वेदों में प्रयुक्त हुए हैं, जैसे कि अग्नि, जातवेदस और वैश्वानरः। उसी तरह से आगे चल के वायुः, वरुणः, रुद्रः, इंद्रः, पर्जन्यः, बृहस्पतिः इत्यादि इत्यादि करके अन्यान्य देवताओं के नाम का वहां पर संग्रह किया गया है। तो इस तरह से हम देखेंगे तो ये जो निघण्टु है, जिसको एक्सप्लेन करते हुए यास्क ने निघंटवः निगंतवः निगमयितारः, उसका पैराफ्रेज करते हुए अलग-अलग शब्दों में उसका अर्थ करते हुए यास्क ने कहा है कि ये जो निघण्टु, निघण्टु का प्रथमा बहुवचन होगा निघंटवः, ये निघंटवः शब्द जो शब्द है वो निगमयितारः है, यानी वेद मंत्रों का अर्थ समझाने के लिए उपयोग में लिए जाने वाले हैं। यदि इन शब्दों को हम नहीं समझेंगे तो वेद मंत्रों का अर्थ नहीं कर पाएंगे। तो निगमयितारः एते सर्वे शब्दाः, ये सभी शब्द वेद मंत्रों का अर्थ बताने वाले हैं। तो इस कोश की जो विशेषता है, there are three features. वैदिक डिक्शनरी है, विश्व की सबसे पहली डिक्शनरी है, पहला थिसॉरस ऐसा मैंने कहा है आपको। तो वो एक शब्द संग्रह है, it's a compilation as well as there is one classification, और साथ में वो सार्थ शब्द संग्रह है, कहीं कहीं पर उनमें अर्थ निर्देश भी किए गए हैं। तो इस तरह से ये तीन स्वरूप वाला वैदिक शब्दकोश है जिसको निघण्टु कहा जाता है। और उस पर यास्क ने अपनी कमेंट्री जो लिखी, अपना जो भाष्य लिखा, उसका नाम है Niruktam. अब एक छोटा सा प्रश्न रह जाता है कि निघण्टु का रचनाकार कौन है? यास्क ने ये भाष्य लिखा, निरुक्त लिखा, तो उनके सामने ये निघण्टु था, लेकिन उसका संग्रह किसने किया, कब किया, तो ये विवादास्पद बिंदु है। कतिपय विद्वान ऐसा कहते हैं कि कश्यप प्रजापति नाम के ऋषि मुनि ने इन सारे शब्दों का संग्रह किया था। दूसरा एक मत है कि यास्क ने स्वयं ये शब्द संग्रह किया था। और कोई कहते कि नहीं नहीं, अनेक लोगों ने, अनेक ऋषियों ने मिलकर ये शब्द संग्रह बनाया है, यानी मल्टी ऑथरशिप भी उसकी मानी जाती है। अब बात ऐसी है कि यास्क ने स्वयं सप्तम अध्याय में एक स्थान पर कहा है कि कोई कोई निघंटुकार देवताओं के जो विशेषणवाचक शब्द होते हैं, जैसे कि इंद्र देवता का नाम है, लेकिन इंद्र देवता के विशेषण अनेक है, मघवा है, वृत्रहंता है, अंहोमुच है, वृत्रासुर है, वज्रबाहु है, तो ये सारे जो विशेषण है इंद्र के, उनका मैं संग्रह नहीं करूँगा, ऐसा यास्क बोलते हैं। केचित समामनंती तत् न समामने, केचित केचित संग्रह करता रह, संग्रह करने वाले लोग ऐसे ऐसे देवताओं के विशेषण वाचकों का संग्रह भी इन कोशों में करते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। इस पंक्ति से ऐसा सूचित अवश्य हो रहा है कि स्वयं यास्क ने ही अपना निरुक्त भाष्य लिखने से पहले अपना एक स्वतंत्र निघण्टु बनाया होगा। हम ये अभी तय नहीं कर पा रहे हैं, यह निश्चित नहीं कर पा रहे हैं कि आज उपलब्ध हो रहा निघण्टु वही यास्क ने बनाया हुआ है या अन्य किसी व्यक्ति का ये निघण्टु हमें उपलब्ध हो रहा है। तो इस तरह से निघण्टु का कर्तृत्व थोड़ा विवादास्पद है, उसमें हम ज्यादा नहीं जाएँगे। जो आवश्यक जानकारी थी वो आपको हमने दे दी। अब तीसरा बिंदु जो आवश्यक है आपको कहना, अब ये निघण्टु और निरुक्त उन दोनों का संबंध कैसे बिठाया गया है, यानी कहां पर निरुक्त में निघण्टु के किन किन शब्दों का विवरण मिलता है। निघण्टु का तो पांच अध्याय में हमने आपको वर्गीकरण दिखा दिया, उसका इंडेक्स बोल दिया हमने कि सबसे पहला नैघंटु कांड है, दूसरा नैगम कांड है और तीसरा दैवत कांड है। लेकिन यास्क ने जब इस निघण्टु पर अपनी कमेंट्री लिखी, अपना भाष्य लिखा, तब किस रूप में उन्होंने व्यवस्था बताई है। दोनों के बीच का संबंध तो हमने बता दिया कि एक कोश है, एक दूसरा उसका भाष्य है, एक्सप्लेनेटरी नोट्स है। तो सबसे पहले जो निरुक्त के प्रथम अध्याय पूर्ण रूप से और द्वितीय अध्याय का पहला पाद, यानी एक पूरा अध्याय और दूसरे अध्याय का एक पाद, इतने भाग में निरुक्तकार ने, यास्क ने एक इंट्रोडक्टरी टॉपिक्स की चर्चा की है। कुछ कुछ विषय ऐसे हैं कि सीधा निघण्टु का भाष्य लिखना शुरू करेंगे तो समझ नहीं आएगा। तो अधिकारी कौन है, वेद मंत्रों के अर्थ क्यों जानना चाहिए, क्या आपत्तियां आई थी कि ये कमेंट्री लिखने बैठे हैं। तो सबसे बड़े आचार्य एक आ गए थे, कौत्स नाम के आचार्य, जिन्होंने बड़ा आक्षेप कर दिया कि अनर्थका ही मंत्राः इति कौत्सः। कौत्स नाम के आचार्य मानते हैं कि इन वेद मंत्रों का कोई अर्थ नहीं हो सकता, वेद मंत्रों के शब्दों में से कोई अर्थ मिलता ही नहीं है।
तो जब वेदों के मंत्रों को अनर्थक किसी ने घोषित कर दिया तो ये आवश्यक बन गया, अनिवार्य बन गया कि कोई वैयाकरण, कोई निरुक्तकार आकर इन सारे शब्दों का अर्थ करके हमको दे दे। तो ये चुनौती यास्क ने उठा ली। तो ये इंट्रोडक्टरी भाष्य जो है, लिखा है प्रथम अध्याय और द्वितीय अध्याय के प्रथम पाद में, उसमें उन्होंने निर्वचन के सिद्धांत स्थापित किए कि किस रूप में मैं इन सारे शब्दों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। अब निरुक्त शब्द का मुझे अर्थ कर देना जरूरी बन जाता है। निरुक्त में नीर या निस उपसर्ग है और उक्त है। निःशेषेण उक्तम इति निरुक्तम। निघण्टु के शब्दों के साथ जो जो भी कहना आवश्यक है वो सब कुछ मैंने कहा है। निःशेषेण उक्तम इति निरुक्तम, जहां पर सब कुछ फुल्ली एक्सप्लेन्ड, सब कुछ कहा गया है, उसको निरुक्त कहते हैं। निरुक्त का दूसरा पर्याय है निरुक्ति और तीसरा पर्याय है निर्वचन। इन सर्वत्र तीनों स्थानों में निःशेषेण वचनम इति निर्वचनम, निःशेषेण उक्ति ही इति निरुक्ति ही, कुछ कहने का बाकी नहीं रह जाएगा। जब निरुक्त भाष्य को आप पढ़ लेंगे तो रिलेवेंट निघण्टु शब्द जो भी लेकर वो बात करेंगे तो आपकी जिज्ञासा पूर्ण रूप से संतुष्ट हो जाएगी, सब कुछ आपको सामग्री वहां से मिल जाएगी। जिसके आधार पर कालांतर में सायणाचार्य जब आते आते हैं चौदहवीं शताब्दी में, वर्तमान कर्नाटक के विजयनगर साम्राज्य में आचार्य सायण आते हैं, तो उन्होंने इसी निरुक्त को वेदार्थ घटन की अपनी आधारशिला बनाई, उसको प्रमाण मानकर वेदों का अर्थ घटन किया। तो जब तक हम निरुक्त नहीं पढ़ते हैं तब तक सही रूप में वेद मंत्रों को नहीं समझ पाते हैं। तो ऐसे कुछ प्रारंभिक इंट्रोडक्टरी टॉक उन्होंने पहले अध्याय में रख ली है। बाद में दूसरे अध्याय के दूसरे पाद से आरंभ करके तीसरे अध्याय के अंत तक यास्क ने अपने निरुक्त में नैघंटुक कांड के शब्दों का विवरण दिया, उसकी व्याख्या कर दी। तो नैघंटुक कांड में जैसे मैंने पहले बताया आपको, पहले तीन अध्याय निघण्टु के, जिसको नैघंटुक कांड कहा है, उसमें 1341 शब्द कुल मिलाकर है, लेकिन यास्क ने उनमें से चुनकर जो मोस्ट डिफिकल्ट उनकी दृष्टि में था, ऐसे 230 शब्दों को लेकर उस पर यह भाष्य लिखा है। अन्य शब्द जो छूट जाते हैं उसके लिए खेद करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो इजीली अंडरस्टैंडेबल था, सरलता से समझ में आ सकते थे। उनकी दृष्टि से जो कठिन थे, ऐसे 230 शब्द लेकर दूसरे अध्याय के दूसरे पाद से तीसरे अध्याय के अंत तक ये चर्चा उन्होंने करके रखी है। ऐसा भी नहीं है कि इतने शब्द लेकर रुक गए हैं। इन शब्दों को समझाते हुए जिन मंत्रों का अवतार उन्होंने किया है, जिन मंत्रों को उद्धृत किया है, उन मंत्रों में आए हुए अन्य शब्दों का भी वो एक्सप्लेन एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं। अन्य अन्य शब्द भी क्या क्या अर्थ दे सकते हैं, उसका उसके पीछे, उस शब्द की रचना के पीछे कौन सा क्रियावाचक धातु रहा है, कौन सा प्रत्यय रहा होगा, ये सारी बातें भी उन्होंने जोड़ी है। भले निघण्टु से कतिपय शब्द लिए हैं, लेकिन उनके साथ साथ अन्य नए शब्द को भी उन्होंने वहाँ पर भाष्य लिख दिया है, जो बड़ा उपकारक हमारे लिए सिद्ध होता है। तत्पश्चात निरुक्त का जो चौथा, पांचवा और छठा अध्याय है, निरुक्त में कुल मिलाकर बारह अध्याय पहले छह अध्याय को पूर्व षटक कहते हैं, पहले छह अध्यायों का एक समुदाय, पूर्व षटक। उनमें से चौथा, पांचवा और छठा, ये तीन अध्याय ऐसे हैं जहाँ पर उन्होंने निघण्टु के चौथे अध्याय की व्याख्या की है। यानी जो ऐकपदिक कांड है, नैगम कांड के जो शब्द है, जहाँ निदा इत्यादि, उसका विवरण हमको यहाँ मिलेगा। जो अनेकार्थक एक एक स्वतंत्र शब्द थे, उसका विवरण उन्होंने निरुक्त के चौथे, पांचवें और छठे अध्याय में दे दिया है। यानी निरुक्त के पहले आधे भाग में, पहले छह अध्याय में निघण्टु के दो कांडों का विवरण मिल जाता है। अब अवशिष्ट रहे और छह अध्याय, निरुक्त में कुल मिलाकर बारह अध्याय है। तो उत्तर षटक में क्या है? उत्तरार्ध में आए हुए छह अध्यायों में क्या क्या चीज़ रखी है? तो निघण्टु का केवल पंचम दैवत कांड बाकी रह गया और दैवत कांड में कुल मिला के छह पाद है। उन छह पादों के लिए एक एक पूरा अध्याय यास्क ने लिखा। जैसे कि निघण्टु के पाँचवें अध्याय के प्रथम पाद पर उन्होंने सातवां अध्याय लिखा। निघण्टु के पाँचवें अध्याय के दूसरे पाद पर आठवां अध्याय लिखा। निघण्टु के पाँचवें अध्याय के तीसरे पाद पर नौवां अध्याय लिखा। इस तरह से सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, ये उत्तर षटक के छह अध्यायों में उन्होंने पूरा दैवत कांड एक्सप्लेन कर दिया। अब तुरंत ध्यान में आने वाली बात यह है कि पूर्व षटक में उन्होंने निर्वचन प्रस्तुत कर दिए। तो उत्तर षटक में जब पूरे छह अध्याय को स्थान देते हुए उन्होंने दैवत कांडी व्याख्या की है तो वो इंडियन थियोलॉजी, भारतीय देवता शास्त्र का वर्णन करते हैं। उसमें केवल देवताओं के नामों का निर्वचन ही नहीं है, लेकिन देवता शास्त्र लिख दिया है, कितने देवता है इत्यादि इत्यादि सब बातें वहाँ पर डाली गई है। इस रूप में देखा जाएगा तो निघण्टु का विवरण है, निघण्टु में आए हुए शब्दों का एक्सप्लेनेशन भी है निरुक्त में, साथ साथ में पूरा देव दैवत शास्त्र भी लिखा गया है। इस रूप में यदि हम देखेंगे तो ये वेदांग अत्यंत महत्वपूर्ण सिद्ध हो जाता है। वेद मंत्रों को समझने के लिए निरुक्त अनिवार्य है, इसकी हम उपेक्षा नहीं कर सकते। और हमारे उत्तरवर्ती काल के वेंकट माधव हो, उद्गीत हो और सायणाचार्य जैसे अन्य अन्य जो भाष्यकार हुए हैं वेद मंत्र को समझाने वाले, उन सब के लिए ये निरुक्त एक बड़ी आधारशिला है। इसके प्रमाण पर, निरुक्त के प्रमाण पर वो वेद मंत्र को समझाते हैं। यदि निरुक्त नहीं होता तो सायणाचार्य सायण भाष्य नहीं, वेंकट माधव भाष्य नहीं लिख सकते। तो सारे जो भाष्य परवर्ती काल में आते हैं वो सब निरुक्त पर अवलंबित है। इसीलिए निरुक्त का अध्ययन अध्यापन अनिवार्य है और वेद मंत्रों को समझने के लिए ये सही अर्थ में वेदांग है। Niruktam श्रोत्रम उच्यते, निरुक्त एक कान है, कान से हम श्रवण क्रिया करते हैं। वेद मंत्रों के अर्थ को सुनना है तो निरुक्त को अवश्य रूप से हमको पढ़ना चाहिए और उसको ठीक तरह से समझ के आगे बढ़ना चाहिए। अब एक छोटी सी बात और भी बता दूं मैं आपको। ये जो निघण्टु है उस पर निरुक्तकार यास्क ने भाष्य लिखा ऐसा मैं कहता हूं, लेकिन साथ साथ में मैंने ये भी बोला कि कतिपय शब्द छोड़ भी दिए हैं यास्क ने। नैघंटु कांड के सभी शब्दों पर यास्क ने विवरण नहीं दिया है। तो क्या कोई ऐसी सामग्री है जो पूरा निघण्टु के प्रत्येक शब्द को लेकर समझाने वाला हो? तो हाँ है। देवराज यज्वन नाम के एक टीकाकार हुए हैं, उन्होंने निघण्टु के प्रत्येक शब्द को हमारे सामने प्रस्तुत कर दिया है। तो निघण्टु में कुल मिलाकर एक हजार सात सौ इकहत्तर शब्द है। उनमें से यास्क ने 660 शब्दों की चयन करके उसकी समझौती दे दी। साथ साथ में कुछ नए शब्द भी रखे हैं, क्योंकि मैंने कहा निघण्टु के शब्दों को एक्सप्लेन करते समय वो जिन जिन मंत्रों को उद्धृत करते हैं उन मंत्रों में जो कठिन शब्द उनको दिखाई पड़े उनका भी वो विवरण कर लेते हैं। तो ऐसा जो एक्स्ट्रा ज्यादा कुछ हमको लाभ करा दिया है उन्होंने, वैसे 638 शब्द ऐसे दूसरे मिल जाते हैं। तो निघण्टु के 660 और अपनी ओर से नए शब्द डाले गए हैं वो 638, कुल मिला के बारह सौ अट्ठानवे शब्दों का विवरण निरुक्तकार ने हमको दिया है। तो यास्क ने जो सामग्री दी है उसका स्टेटिस्टिक यदि देखा जाए तो बारह सौ अट्ठानवे शब्दों का विवरण उनके हाथ से हमारे सामने प्रस्तुत हुआ है। तो ये बहुत बड़ी आ, उनकी हमारे पर कृप, महती कृपा रही है कि उन्होंने इतनी सारी सामग्री हमको दे दी है। तो यास्क का जो प्रदान है उसको मैं चार बिंदु में आपके सामने प्रस्तुत करना चाहूँगा। वो चार बिंदु कौन से हैं? तो उन्होंने सबसे पहले तो निघण्टु नाम के वैदिक शब्दकोश जो था उनमें से शब्दों को लेकर उसका निर्वचन किया, एक्सप्लेनेटरी कमेंट्री लिखी, भाष्य लिखा, वो पहला प्रदान उनका। दूसरा है उन्होंने जो मंत्र उद्धृत किए, कोट किए, उन मंत्रों में आए भी कतिपय कठिन शब्दों को, दुरूह शब्दों को उन्होंने समझा दिए। ये उनका दूसरा प्रदान है, हमारे पर दूसरी कृपा की है, अनुग्रह किया है। तीसरा बिंदु है दैवत कांड। दैवत कांड में उन्होंने देवतावाचक शब्दों पर केवल विवरण केंद्रित न करते हुए कुछ अधिक लिख दिया, जिसमें पूरा देवता शास्त्र लिख दिया। और देवता शास्त्र के साथ देवताओं की स्तुति को कैसे समझाया जाए, यदि किसी मंत्र में कोई देवता का नाम ही नहीं मिलता है तो उस मंत्र किस देवता की स्तुति करता है, ऐसा प्रश्न खड़ा हो जाएगा। देवताओं की संख्या कितनी है, वो कहाँ रहते हैं, तो ब्रह्मांड का एक क्लासिफिकेशन करना, ये सारी बात देवता शास्त्र से जुड़ी, थियोलॉजी से जुड़ी सारी बात हमको दैवत विज्ञान जिसको हम कह सकते हैं, वो दैवत विज्ञान, देवताओं का एक जो विज्ञान है वो पूरे उत्तरार्ध में हमको मिल जाता है। इस तरह से यास्क का जो प्रदान है वो चार बिंदुओं से हम अंकित कर सकते हैं। अब यास्क के द्वारा जो निर्दिष्ट उल्लिखित कतिपय पूर्व आचार्य है उसके बारे में भी बात जानना बहुत जरूरी है। यास्क ऐसे नहीं है कि मैं कहता हूं, आप उसको स्वीकार कर लीजिए। हमारे वहां भारतीय परंपरा में यह एक बहुत बड़ी बात रही है कि हम विचार का स्वातंत्र्य देते हैं। अन्य आचार्य क्या कहते हैं उनका भी संग्रह करते हैं यास्क। जैसे कि उन्होंने कहा कि मैं तो निरुक्त हूं, निरुक्तकार हूं, तो नैरुक्तों की दृष्टि क्या होती है? वेद मंत्र को समझने के लिए कोई चश्मा होता है, किस दृष्टि से हम वेद मंत्र को देखेंगे? तो कहते हैं कि नैरुक्त परंपरा के अनुसार ये naturalistic school of Vedic interpretation है, जो निसर्ग के तत्व है, जैसे कि वृष्टि है, वर्षण क्रिया होती है, बारिश होती है, तो उसके कोई अधिदेवता होना चाहिए, वो है इंद्र देवता। उसी तरह से अंतरिक्ष में हवा चलती है, द्युलोक में सूर्य भगवान है, सूर्य की किरण से पृथ्वी लाभान्वित होती है, सभी जीव जंतु पैदा होते हैं, सबसे बड़ा सविता है, प्रसविता है, जीव पैदा करते हैं, औषधियां वनस्पतियां पैदा करते हैं। तो ये सारे जो देवताएँ वेदों में जिसकी स्तुति हुई है, ये मनुष्य जीवन को उपकारक जो जो भी निसर्ग के तत्व है, उसमें देवता तत्व का आरोपण करके उसकी स्तुतियाँ की गई है। ये नैरुक्तकार का दृष्टिकोण है। लेकिन यास्क साथ साथ में कहते हैं कि नहीं, एक वैयाकरणों का भी पक्ष है। वैयाकरणों की दृष्टि से भी इस वेद मंत्र को दूसरी तरह से समझा जा सकता है। तीसरा दृष्टि बिंदु उन्होंने उद्धृत किया है, वो है ऐतिहासिकों का, कि वेदों में इतिहास देखने वाले भी हैं। यास्क के समय में इतने सारे वेरियस टाइप्स ऑफ इंटरप्रिटेशन प्रचलन में थे, उन सबका उन्होंने संग्रह किया है। तो ऐतिहासिकों के दृष्टि से वेदों में इतिहास दिखाना चाहिए, उसमें एक भीति अवश्य है। यदि वेद में इतिहास देखेंगे तो वेद अनादि अनंत नहीं रहेंगे, वो सादी हो जाएँगे। कोई समय बिंदु के बाद ये घटना घटित हुई ऐसा बोलना पड़ेगा। लेकिन इस आपत्ति को उठाते हुए भी ऐतिहासिकों का क्या मत हो सकता है, वो भी उन्होंने कह दिया है। जैसे कि दाशराज्ञ युद्ध की एक बात आती है दशम मंडल में, दश राजाओं ने मिलकर युद्ध किया था। विश्वामित्र और सुदास राजा का संबंध, विश्वामित्र और नदियों का संवाद, पुरुरवा और उर्वशी के बीच में पृथ्वीलोक का एक नायक और स्वर्गलोक की एक अप्सरा, उन दोनों के बीच में जो प्रेम व्यवहार हुआ और बाद में जो हार्श डायलॉग हुए, तो ये कोई न कोई घटना को सूचित करने वाले हैं। इतिहास की कोई घटना उसमें प्रतिबिंबित हो रही है। उसी तरह से देखा जाए तो विश्वामित्र और वशिष्ठ के बीच में भी भारी संघर्ष हुआ। विश्वामित्र ने वशिष्ठ के पचास पुत्र को मार दिए शाप देकर। बाद में विश्वामित्र के सामने वशिष्ठ भी कुछ करते हैं, वो नए यज्ञ करके नया पुत्र पैदा करते हैं पचास साल, पचास पुत्र मरने के बाद। तो ऐसे सारे इतिहास को खोजने की भी कोशिश की जाती है। और साथ साथ में हमारे प्रोफेसर दांडेकर जी, भांडारकर इंस्टीट्यूट के सर्वाध्यक्ष आर एन दांडेकर जी ने कहा कि ये जो विश्वामित्र है वो इंद्र पक्ष के, इंद्र संप्रदाय के थे और वशिष्ठ थे वो वरुण के थे, वरुण के पक्षधर थे। तो इन दोनों का समन्वय कराने के लिए, समझौता कराने के लिए बड़ी भूमिका वशिष्ठ ने निभाई है। ऐसी बात उन्होंने एक विस्तार से अपने बड़े आर्टिकल में कही है। तो वेदों में इतिहास देखने वाले प्राचीन काल में भी थे और अर्वाचीन काल में भी है। तो ऐसे पक्षकारों का भी मत मतांतर यास्क ने उद्धृत किए हैं। उसी तरह से एक याज्ञिकों का पक्ष लिखा है, यज्ञ यागादि कराने वाले ब्राह्मण, जिसमें से आगे चलकर पूर्व मीमांसा डेवलप होती है, कुमारिल भट्ट और प्रभाकर। तो ये जो पूर्व मीमांसा का पूर्व रूप है वो याज्ञिकों का पक्ष है। यानी ये लोग ऐसा भी थे कि प्रत्येक वेद मंत्र कोई न कोई यज्ञ कराने के लिए ही लिखे गए हैं।
यज्ञार्थकाः मंत्राः, सभी यज्ञ यज्ञ कराने के लिए लिखे गए हैं, जिसमें से बाद में कालांतर में एक सूत्र आया पूर्व मीमांसा में, आम्नायस्य क्रियार्थत्वात् आनर्थक्यम अतदर्थानाम। आमना यानी वेद, आम्नायस्य क्रियार्थत्वात्, जो भी वेद मंत्र है वो कोई न कोई यज्ञ क्रिया करवाने के लिए ही है। यदि कोई मंत्र का विनियोग किसी यज्ञ में नहीं होता है तो वो मंत्र हमारे काम का नहीं, अनर्थक्यम अतदर्थानाम, यानी पूरा वेद कोई न कोई यज्ञ क्रिया से संबद्ध है, ऐसे मानने वाला पक्ष भी है, उसका भी उदाहरण दिया। उसकी दृष्टि से वेद मंत्र का कैसे अर्थ हो सकता है वो भी यास्क कहते हैं हमको। बाद में वेद मंत्रों में कोई फिलोसॉफी भी ढूंढेगा, तत्वदर्शन खोजेगा, दार्शनिक पक्ष भी निकाले जाएंगे, तो उसके लिए कतिपय परिव्राजकों का मत भी यास्क ने उद्धृत किया है। बाद में एक नैदान पक्ष भी लिखा है, यानी किस वैदिक मंत्र का विनियोग किस वनस्पति पर किया जाए या किस वनस्पति का औषध के रूप में किसी रुग्णता पर अमल करना है, उसका प्रयोग करना है, तो कौन सा मंत्र उसमें उपयोग लेना चाहिए, यानी आयुर्वेदिक के साथ वेद मंत्रों को कैसे संलग्न किए जाए, ऐसा पक्ष भी यास्क ने अपने निरुक्त में लिखा हुआ है। तो ये इन दृष्टि से आप देखेंगे तो केवल ये निघण्टु का एक्सप्लेनेशन करने वाला भाष्य नहीं रहता है, यह भारतीय देवता शास्त्र तो को प्रस्तुत करता है, साथ साथ में वेदार्थ गठन की जितनी भी परंपराएं थी हमारे वहां, उन सारी परंपराओं का एक साथ में यहाँ पर हमको विवरण प्राप्त हो जाता है। इस अर्थ में यह वेदांग बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है।